हेलो दोस्तों स्वागत है आपका स्वापनेल करन रफेर समार यूटूब चैनल पर आज हम बात करेंगे कमेंट बॉक्स पे काफी लोगों के कमेंट आ रहे थे हो सबका अंसर में नहीं दे पार था तो मैंने सोझा इसको पर चलो एक वीडियो बनाय जाए कुछ लोगों के कमेंट में पढ़ोंगा और उसके अंसर देने के पूरी कोशिश करोंगा दिलिप सिंजी का कैना है कि सर मैंने यूटूब चैनल पर एसे सी टार्गेट चैनल में देखा है कि इस बार KBS LDC में Backspace Allow नहीं रहेगा तो ये बात कितनी सही है यानि इस बार KBS LDC में Backspace Allow नहीं रहेगा यानि पिछले बार Allowed थी क्या आपको वहाँ पर ये कमेंट करना चीए था बट मेरे इसाब से जब तक कि कोई Official Notification नहीं आता है जब तक के KBS के skill test के लिए quality download करने का instruction पे जब तक नहीं आएगा तब तक के इसके ऊपर कुछ भी कहिना तोड़ा मुश्किल है बट जहां तक के मेरा कहिना है यहां पे आप अगर कोई word type करते हो अगर उस word में कुछ अपने गलत type करते हो तो आप उसको backspace कर पाओगे बट एक exam अगर आप कोई word type कर रहे हो तो word type करते हो आप back जा सकते हो बट एक बारी space दबा दिये तो आप back नहीं जा पाओगे जाता कर exam में ऐसे ही होता है नेक्स्ट हम लोग comment पढ़ेंगे मनोज कुमार पंडित जी का प्लीज प्रोवाइड अल पीडियेफ इन टेलिग्राम और यूटूब डिस्क्रिप्शन तो टेलिग्राम पे मैंने काफी पीडियेफ जो है अपलोड कर चुका हो और हमारा जो ग्रूप है फेस्बुक पे व आपको जल्दी ही मिल जाएंगी आने वाली दो से तीन दिन में हो सकता है तीन से चार दिन में आपको एक Android application मिले जहाँ पे आपको सारी पेपर्स और सारी इंफॉर्मेशन वहाँ पे आपको मिले Android application जो होगा जो मैं डेवलोट कर रहा हूँ वो होगा इंग्लिश में मानसी पुंतर जी का कहना है कि कब है exam इनको जानना है या सभी को जानना है कि exam कब है skill test का तो अभी तक updated answer की जो है upload होनी की है official website पे updated answer की upload होने के बाद आपकी cut off आईगी और cut off के बाद में आपको कुछ समय दिया जाएगा तो मेरे हिसाब से आप और 1 से 7 मैना मान के चलिए उसके बाद ही आपका 7 मैना बाद ही आपका exam होगा आज की तारी के 23rd of March तो आप मान देजिए में के 1st week में आपकी exam जातके हो सकती है अंकुष कुमर जी का कहना है कि सर कई कई YouTube चैनल वाले कह रहे है backspace यूज़ नहीं होगा किसी भी तरह से typing test में और आप कह रहे हो कि backspace YouTube चैनल मेरा आपको यह suggestion है कि backspace जब यूज़ होगा वो तभी आप backspace यूज़ कर सकते हो अगर आपने space बार दबाने के हो एक बार यह आपने space बार यूज़ कर लिए तो backspace की की है वो log हो जाएगी ठीके बड़ फिर भी आप कोशिच करिए कि backspace यूज़ ना करें घर भी अगर आप practice कर रहे हैं तो backspace यूज़ करने की नौबत ही नहीं आए ऐसी आप practice करो क्योंकि backspace करोगे याने आप कुछ गलत word type कर रहे हो तो आपको back जाने की जरूरत पड़ रही है तो आप इतना कोशिच करो कि accuracy maximum रखो क्योंकि accuracy भी आपको रखना है उसके साथ साथ में आ टाइप करते हो चोटा सा भी word है तो आप उसमें back जा सकते हो बड़ एक बार अपने space बार यूज़ कर लिए next word अगर वहापे highlighted हो रहा है तो आप जो है backspace नहीं जा पाओगे ठीक है रामना जी का कहना है कि right hand affected है type test में छूट मिलेगी क्या sir जी तो रामना जी को मेरा ये कह होना चाहिए कि आप जो है typing नहीं कर सकते हो आप असमर्थ हो typing देने से तीक है तभी आपको जो है वहापे छूट मिलेगी अमित कुछवा जी का कहना है कि होना चाहिए waiting list के बारे में था ये इसको छोड़ देते है zero gravity जी का कहना है कि भाई मुझे सिर्फ English typing आती है लेकिन ह हिंदी नहीं आती क्या मैं पास हो सकता हूँ या फिर मुझे हिंदी टैपिंग सीखना पड़ेगा आपको हिंदी टैपिंग सीखने के कोई भी जरूरत यहां पर नहीं है क्योंकि नोटिफिकेशन में क्लेरली कहा गया है कि एक तो आपको इंग्लिश में टाइप करना होग तो 35 वर्ट्स पर मिनिट का आपका जो है स्पीड होना चाहिए अगर आप हिंदी में करते हो तो तो 30 वर्ट्स पर मिनिट का आपका जो है स्पीड होना चाहिए जीते अंद्र कुमर जी का कहना है कि 84 in H.C. result L.D.C. का चलो ठीक है आपको तो काफी अच्छे नंबर से H.C. category में 84 काफी अच्छे chances अगर एक बारी अगर आप skill test pass कर जाते हो तो आपके job के यहाँ पे काफी अच्छे chances है यानि मतलब 100% ही chances आपके यहाँ पे है OH category 66 marks इनी chance काफी अच्छे chances प्लीज मेक अप वीडियो on MSXS MSXS के बारे मैंने वीडियो बना चुका हूँ दो पार्ट मेरे आ चुके है तीसरा पार्ट भी जल्दी आएगा तीसरा पार्ट होगा रिपोर्ट के उपर और चौता पार्ट होगा मेरा क्यूरी के उपर तो हम लोग दोनों पार्ट पड़ेंगे उसके बाद में मैं question भी करा दूँगा उसको अभी time है थोड़ा क्यूंकि मैं android application में थोड़ा busy था उसके चल्दे थोड़ा सा वीडियो late आ रही है बट जल्दी ही वीडियो आएगी इसके बाद अगर कुछ comment पड़ेंगे तो कफे सारे comments आयो है तो मैं कुछ comments यहाँ पे note down कर लिया हूँ तो मैं यही comment अभी लेने वाला हो मुहित कुमर जी का कहना है कि sir if we press two times inter key for single spacing and three times inter key for double spacing and so on will it work जैनि यह काम करेगा क्या अगर वो दो time inter press करते है single spacing के लिए और तीन बार inter press करते है double spacing के लिए तो यह काम करेगा क्या तो यह बिल्कुल काम नहीं करेगा क्यूंकि आपके पास में खड़ा होगा अगर आपको कोई text दिया गया है मान लेते हैं कोई text आपको दिया गया है अगर आपको इसको double spacing में करना है तो आपको जाना होगा paragraph में और यहाँ पे आपको just double यहाँ पे select कर देना है और जैसा आप okay करोगे तो पीछे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे spacing बढ़ गई है तो इस तरीके से practical होगा आपका आपको हो सकता है वहाँ पे कुछ text दिया हुआ होगा पहले से आपको उसको भी करना हो सकता है यहाँ पिछले बार जो हुआ थ उसमें आपको जो है text दिया हुआ था लेटर था और वहाँ पे आपको modification करना था, bold करना था, italic करना था, वहाँ पे आपको font change करना था, font का type change करना था, यह सारे चाशे मैंने पहले प्र दिसकस कर चुका हूँ, आपने शाहिद वो वीडियो सारे देख लिए होंगे word के आप लोग basic से फिर से हम लोग बात करेंगे, ठीके, तो यहाँ पे मैं इसको कर दूँगा अभी normal और इसको मैं जाओंगा अभी paragraph में और यहाँ पे हम लोग इसको कर देंगे single, ओके, तो इस तरीके से यह हो गया है, तो इस तरीके से आपको practical करना होगा, skill test है, आपकी skills, आ पोतम जी का भी same कहिना है, interface, तो आपका जो है, मैंने की, इसमें ले चुका हो, अभी शेक कुमर जी कहिना है, कि sir, जो आप drag down करते है, तो सारी value दे देता है, बट मेरे Excel में वही value कर देता है, drag down करने पर, तो इसका answer के लिए हम लोग कुछ practical यहाँ पे करेंगे, practical हमें इसक निकल के आई होई है, यह जो है, मैंने watermark पिछले वीडियों बदाया था, मैं अभी इसमें काम कर रहा हूँ, तो मैं इसको normal view में कर देता हूँ, तो आप देख पाऊँगे, आप जैसे में यह पे क्लिक करूँगा, तो यह आप ऊपर मैं आपको formula देख रहा होगा, मैं चा तरीके से कर सकते हो, आप तो एक तो यह जो छोटा सा यह पे box बना हुआ है, इसको आपको पकटके खीचना है नीचे, ठीके इस तरीके से, या फिर आपको just इसको simply double click कर देना है, तो आप देख पाऊँगे यह आपे सारी values निकल के आ जाएगी, इसी तरीके से आपको काम क करना होगा, ठीक है, तो इनका कमेंड का अंसर पर शायद मैंने दे चुका हूँ, ग्यानेश्वरदास जी का कहना है कि सर के वेस रिजल्ट कब तक आ रहा है, अभी चल रहा है मार्च और लास्ट वीके मार्च का, तो मेरे हिसाब से एप्रिल के 10 तारीक तक के इसका रिजल मिलेगा, क्या कोई भी फायदा आपको नहीं मिलेगा, आपकी स्पीड अगर 34.99 भी है, तब भी आप डिस्कौलिफाय कर दिये जाओंगे, आपको जो है मिनिमम 35 वर्ट पर मिनिट की आप स्पीड चाहिए, उससे अगर 0.01 परसेंट भी अगर आपकी स्पीड कम हुई, तो वो लोग कंसिडर नहीं करने वाले है, क्योंकि उनके पास में केंडिडेट की कोई भी कमी नहीं है, आपकी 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 कितनी भी रहने दो, आपकी कम से कम 42 वर्ट पर मिनिट की स्पीड होनी चाहिए, उससे और आप जब एक नहीं होगा, तो आपको डिस्कौलिफाय कर स्पीड जो है वो उतनी आएकी, और आपकी घर पर 98 है, तो वहाँ पर 97-96 आपकी आपकी आएकी आपकी दो, ठीक है आप रिक्स मत लीजिये, maximum आकी डिस्टी, और maximum स्पीड जब हाँ अंस में कीडिस करते हो, तब आना चाहिए. आलोग कुछ वाजिगा कहना है, कि सर कुछ कुछ टैरा ही होती है कर दोनों चीज़े तैम कर रहे हैं। अब कि कोई दिखत कोई दिख encompass ञाइक सब्सyonले कर अब होगा है। रहा सा हैं कि academics तते हुगा वी सब्सक्रस्टरत है of font, should I change the font type यहाँ पे हिंदी टैपिंग का मुझोद ना नौलेज नहीं है, फिर भी यहाँ पे आपको option वहाँ पे मिलेगा जब आप वहाँ पे जाओगे तो आपको option दिया जाएगा कि आप कृतिदों में करना चाह रहे हो या फिर आप मंगल font में करना चाह रहे है तो आपको option दिया जाएगा या फिर जब आगे जो notification आएगा official notification जब इसका आजाएगा तब भी यह चीजे clear होके सामने हमारे आजाएगे संदीब कुमर्ची का कहना है कि सर professionally type करना जरूरी है या randomly भी कर सकते है तो आपको professional ही करना होगा आप randomly कुछ भी type करोगे तो आप नहीं कर पाऊगे आप वो speed maintain ही नहीं कर पाऊगे कोई भी maintain नहीं कर पाएगा क्योंकि जैसा मैंने भी कहा कि 40 word per minute की speed आपकी घर पे होने चीज़ी with the 98% accuracy और आप ऐसे कुछ randomly 1-1-1 की देख देख के अगर type कर रहे हो तो possible ही नहीं है 20-22 के उपर आप जाई नहीं सकते तो मेरे इसाब से आपको professionally type करना बहुत ज़रूरी है आपको मैं suggestion देना चाहता हूँ कि आप जल से जल जो है typing class join कर लीजे क्योंकि basic साना यहावे काफी इंपोरेंट होता है पुनित रंजन जी का कहना है कि how much time will be provided in KBS exam जैसे कि मैंने अभी आपको answer दे चुका हूँ कि 10 ने डोग आपका maximum tapping के लिए और CPT के लिए maximum आपको 1R का समय दिया जाएगा अनुश कुमर जी का कहना है कि sir मेरे में mobile number की place sir शिर्फ 9 डिजिट तक accept कर रहा है what should I do तो what should I do आप बात कर रहे हो MS Access की MS Access में जो है आप उपर का जो उसके तो field होता है वो field का जो data type होता है उसको आप number select कर रहे है और वहापे type करके देखिए obviously हो जाएगा 9 digits कि आमें तो कहता हो कि 90 digits तक भी आप वहापे जो है 10 digits 11 digits 90 या फिर 100 digits तक भी आप वहापे जो है data input कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है लखन शेकावर जी का कहिना है कि sir इन सब exercise की PDF description box में डाला करो ताकि यही से download कर ले description में PDF नहीं आप आती है description में मैं आपको सिर्फ link provide कर दे सकता हूँ वहाँ से आप Facebook से या फिर Telegram चैनल पर redirect हो जाओंगे वहाँ से आपको PDF मिल जाएगी बट आने वाले समय में 3-4-5-6 दिन में जा तक एक Android application में बना रहा हूँ आपको सारे PDF एक ही जगे पर मिल जाएगी संजी दिवन जी का फैना है कि सर CPT में practical होगा या सिर्फ question पूछे जाएंगे तो यहाँ पर आपका practical test होँगा आपको कुछ task दिये जाएंगे जैसा कि इस चीज को मुझे करना है underline तो मैं इसको underline कर दूँगा मुझे इसको bold से हटा कि इसको बड़ा चोटा करना है तो यह होगए अपना वर्ड की बात इसी तरीके से जो है आपका CPT exam में इस तरीके question रहेंगे basic भी रहेंगे यहाँ पर table बनाना भी होगा मैं आने माले वीडियो में MS Word के उपर अगर आपके ज़्यादा comments होए तो मुझसे possible हो पाएगा मुहमत आसिप जी का कहिना है set paper willingly लिखा होगा क्या obviously जो set paper willingly होगा आपको जो हिंदी और English में यहाँ पर पेपर होगा daily hundred का कहिना है कि sir watermark के size increase या decrease कर सकते है क्या और कैसे तो इस बार में मैंने वीडियो बना चुका हूँ आप वो वीडियो जाके देख सकते हो playlist में आपको मिल जाएगा या फिर आपको वीडियो में भी मिल जाएगा sir अब हमें 3-4 question दे दीजे करने के लिए और बाद में उनका solution आप बता देना जिससे मैं practice कर सकू तो मैं जल्दी ही कुछ questions post कर दूँगा facebook group पे तो आपको कुछ questions वा पे मिल जाएगे और उसके ओपर मैंने वीडियो भी बना दूँगा let's go का कहना है कि backspace भी error में count होगा क्या तो backspace जो है error में बिल्कुल भी count नहीं होगा अवध यार्दाजी का कहना है कि sir typing पूरा complete करना होगा या 35 words per minute ही क्रैटरिय होगा qualify करने का तो simple सा इसका answer है कि आपको जितना दिया गया है वो पूरा type करने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है आपको तो बहुत बड़ा पैसेस दिया जाएगा बड़ आपको पता है कि आपकी speed कितनी आ रही है घर पे आपको पता है कि मैं qualify कर लूँगा क्योंकि मेरी speed 45 words per minute किये with 98% accuracy तो आप जितना मार सकते हो typing उतना करिए नीचे का आपकी 5-6-7-8 line छुड़ भी जा रही है तब भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि आपको 10 minute जो दिये गया है उतना समय आपको जो है type करते जाना है आपको देखना लिए कि पैसेज तो इतना बड़ा है मैं कर पाऊंगा ने कर पाऊंगा क्योंकि आपको पैसेज तो बड़ा ही दिया जाएगा पड़ आप जितना कर सकते उतना है और उनका जो भी सॉफ्टर रहेगा वो कैलिकुलेट करेंगे आपको बड़ा सा पैसेज दिया जाएगा आपको उसको type करना होगा जितना हो सकता है उतना करिए नीचे के लाइन तो छूटेगे ही ज्यादा अगर candidates की सर टैपिंग हिंदी और English दोनों में होगा गया नहीं टैपिंग आपका कोई भी एक ही language में होगा हिंदी या English में सर जब नंबर आता है टैपिंग में कैसे तो आप नंबर वाला की याद किया है या ऐसे ही देखकर टैप करते हो हां तो keyboard में जो number दिये होते है numerics जो होते है और वापे कुछ alpha numerics भी होते है तो आपको जो है अगर basic से दरा पढ़ रहे हो ABC दे आपका अच्छा से है अगर आपके speed अच्छी आ रहे है वैसे actually numbers ज्यादा नहीं पुछ जाते है अगर आपको बड़ा सा message भी दिया हो है तो उसमें maximum जो है 1982-1975 हो इस तरह के से ही आपके जो है वापे numbers होंगे तो आपको अगर practice नहीं है तो आप जो है देखके भी उसको कर सकते हो क्योंकि 4-5 की stroke आपको प्रेस करना होता है तो उसके लिए भी वहाँ पे आपको ज्यादा ये क कर सकते हो अगर आपके पास extra समय मिलता है अगर आप जाला समय दे रहे हो 2-3 घंटा अगर आप practice कर रहे हो टाइपिंग गई तो आप नंबर के उपर भी कोशिच करिए सर इस exam के typing test में paper तो नहीं मिलेगा ना नहीं इन paper तो मिलने के chances से आप बिल्कुल भी कम है क्या typing test में special character भी रहेंगे बिल्कुल special character रह सकते है अगर आपको को email id दी गई है तो आप आप the rate आपको दबाना होगा, hash दबाना हो सकता है, रूपय का symbol हो गया या फिर dollar का sign हो गय इस तरीक से आपको alphanumerics या फिर कोई sign symbol भी आपको देखने को मिल सकते है, तो आपको practice करना है, संदीप भोरिया का कहिना है कि sir मेरे 5 जो typing master है उसमें duration time 2 minutes से ज्यादा नहीं हो रहा है, any solution, तो इसका solution यही है कि आपको यहापर type करना होगा, typing master full version free download, तो आप जब यह type typing master full version free download, तो आपको जो है इस तरीक से वीडियो आ जाएंगी, मेरे इसाब से आप देखिए यह तीन नंबर वाला वीडियो जो यहाँ पर आया है ranking में, तीन नंबर वाला वीडियो कुन सा है, take with for you का, take with for you का आप यह वीडियो देख लीजिए, इसमें आपको जो है full version मिल चार-पाश मिनट का वीडियो होगा, यह आप देख लीजिए और आपको फूल वर्दन यहाँ पर मिल जाएगा, next comment हम लोग रहते है, रिक राज, राज रिक का, कि printed matter को देख के करना है क्या, तो यहाँ पर printed matter आपको मिलने के जांसे काफी कम है, फिर भी अगर आप करना च तो वो काफी easy होता है, आप हाट की practice करके जा रहे हो, तो obviously आप जो है qualify तो होई जाओगे, बट यहाँ पे आपको printed matter मिलने के chances जो है, वो 1% है, सर यूटूब पर भी PDF प्रोवाइड कर दीजिए, प्लीज CPT का, तो यूटूब पे PDF अभी तक upload करने का ऐसा कोई भी नहीं आ या फिर टेलीगराम चैनल, और आने वाले समय में एक Android अप्लिकेशन भी आने वाला है, जिसका launch जो है, इसी यूटूब चैनल पे आपको देखने को मिलेगा, SK गौतम जी का कहना है, कि सर अगर मैं PowerPoint में कोई presentation बना रहा हूँ, और मैं चाहता हूँ कि एक पिक बैगरॉंड में रहे, तो पिक को बैगरॉंड में कैसे लगा है, तो इसके उपर मैं जल्दी वीडियो लेके आजाओंगा, आपका जो कमेंट है मैंने नोट टॉम कर लिया है, इसके उपर में जल्दी वीडियो लेके आजाओंगा, निशा सिंग जी का कहना है कि सर MS के कौन से वरसन पर exam होगा, 2007 होगा, 2007 होने के आपे पूरे chances है क्योंकि गौवर्मेंट जो है अपने software update नहीं करती है, आज चल रहा है 2018, आज से आपको 11 साल वीच्छे लिके जाए तो टाइपिंग में जो accuracy है, अलग-लग category के लिए अलग-लग है, OPC और Open के लिए 95% की यहाँ पर accuracy उनको चाहिए, और AC, ST candidates के लिए 93% accuracy यहाँ पर चाहिए, सेंडर गौर्मेंट के रूल के सबसे, हम लोग next comment लेंगे अभिनाश, अभी जी कहांसर, कुछ लोग बोल रहा है क backspace count होगा, backspace count बिल्कुल भी नहीं होगा, next comment लेते हैं कि सर यह बताए कि final result कब आ रहा है, final result तो काफी time लगेगा, और मेरे सबसे, चार मेने तो आप मानके चलिए, चार से पांच मेने और मानके चलिए, क्योंकि time लगता है, अभी आपका जो है updated answer की आएगी, उसके पाद cut मेने आपके पस में समय है, तो यह थे सारे comments, बने इतने comments अभी जितने मेरे से हो सक, हमेरे उतने comments ले लिया हूँ, यह थे कुछ comments जिसका मैने answer करने की पूरी कोशिच किया हूँ, फिर भी आपके कुछ questions होंगे, तो आप comment box में message करिए, हो सकता है, आने वाले 4-5 दिन में मै comment box series 2, जिसमें मैं आपका questions ले सकूँ, आपके अगर कोई सोजा होंगे, तो वो भी आप हमें message कर सकते है, comment box के जरिये, और आपको यह वीडियो कैसे लगा, वो भी आप comment box में message करिए, और आप किस प्रकार के वीडियो चाहते हो, वो भी आप comment box में message करिए, thank you very much guys, for watching the video, please like, share, comment and subscribe the channel for more related videos, thank you very much.